Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। अगर बात करें सीडीपी की तो सिद्धांत जो है वो हमेशा पूछे जाते हैं। तीस नंबर का पेपर है तो कम से कम दस नंबर के जो है आपके सिद्धांत ही पूछे जाएंगे, ठीक है। तो उसी को लेकर के मैंने पचास ऐसे सिद्धांत सेलेक्ट किए हैं जो आपके एग्ज़ाम में आएंगे ही, और बिल्कुल जो है वही पॉइंट मैं आपको बताऊंगा जो बताने वाले हैं, रामायण नहीं बता रहा हूं। तो पिछले वीडियो में हम लोग जो है पांच सिद्धांत पढ़ चुके हैं, आज हम लोग तीन सिद्धांत और पढ़ेंगे, ठीक है। पहले थ्योरी, लास्ट में आपके लिए MCQs होंगे जिससे आप जान पाएंगे कि आपने मेरे वीडियो से कितना सीखा। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिना समय गंवाए हुए अपना वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला सिद्धांत है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, ट्रायल एंड एरर थ्योरी, ठीक है। ये जो सिद्धांत है ये थॉर्नडाइक महोदय ने दिया था। ये आपके कहाँ के निवासी हैं? अमेरिका के निवासी हैं। इन्होंने अपने सिद्धांत प्रयास एवं त्रुटि को सिद्ध करने के लिए बिल्ली पर प्रयोग किया था। किस पर प्रयोग किया था? बिल्ली पर प्रयोग किया था। इनकी पुस्तक थी एजुकेशन साइकोलॉजी, शिक्षा मनोविज्ञान, ठीक है। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। तो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत जो है किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया था। इन्होंने भूखी बिल्ली को पिंजड़े में बंद कर दिया था, ठीक है, और बाहर जो है खाना रख दिया, और जो पिंजड़ा था वो लीवर से खुलता था। बिल्ली भूखी थी, इसी वजह से जो है बहुत प्रयास उसने करे, कहीं जाल को काटे, कहीं पंजा मारे, अचानक उसका पैर जो है कहाँ पड़ जाता है? लीवर पर पड़ जाता है और उसका दरवाज़ा खुल जाता है, बिल्ली भोजन खा लेती है। मतलब बिल्ली ने पहले तो गलतियां करी, फिर बाद में जो है सफलता हासिल कर ली। तो थॉर्नडाइक महोदय कहते हैं कि प्रयास करेंगे तो त्रुटियां होंगी, लेकिन सीख जरूर जाएंगे, ठीक है। तो ये इनका छोटा सा सिद्धांत था। अब बात कर लेते हैं इनके सिद्धांत के उपनामों की, जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है। देखिए, थॉर्नडाइक का संबंधवाद का सिद्धांत, जो थॉर्नडाइक महोदय हैं ये यस और आर, यानी एस मतलब स्टिमुलस, स्टिमुलस मतलब उद्दीपक, और आर मतलब रिस्पांस, यानी उद्दीपक और अनुक्रिया में इन्होंने संबंध बताया। इसी वजह से इनके सिद्धांत को संबंधवाद का सिद्धांत कहते हैं। सीखने का संबंध का सिद्धांत। एग्जाम में आपसे पूछेगा कि प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत को अन्य नाम से जानते हैं, तो आपके कौन कौन से नाम है? थॉर्नडाइक का संबंधवाद का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत और एसआर थ्योरी, सीखने का संबंध का सिद्धांत। एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है कि एसआर थ्योरी किसने दिया हुआ है, तो थॉर्नडाइक महोदय ने दिया हुआ है। अगर बात करें आरएस थ्योरी, स्किनर ने दिया हुआ है, सीआर थ्योरी पावलोव ने दिया हुआ है, ठीक है, एसओआर थ्योरी वुडवर्थ महोदय ने दिया हुआ है। एस का मतलब स्टिमुलस, स्टिमुलस मतलब उद्दीपक होता है, आर का मतलब रिस्पांस यानी अनुक्रिया होता है, ठीक है, सभी में, ठीक है, और ओ का मतलब ऑर्गेनिज्म होता है।
ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस सिद्धांत को। अब बात करेंगे क्षेत्र सिद्धांत की, फील्ड थ्योरी। फील्ड थ्योरी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में काफ़ी बार पूछी गई है कि क्षेत्र सिद्धांत निम्न में से किसने दिया है, तो कुर्ट लेविन ने दिया हुआ है। ये आपके कुर्ट लेविन है। आइए हमारे क्षेत्र में आपको कूट लेंगे, इस तरीके से इसको रिलेट करके याद रख सकते हैं। कुर्ट लेविन जर्मन अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे। ये कहते हैं कि व्यक्ति मनोवैज्ञानिक व्यक्ति होता है। और अगली बात कहते हैं कि मानव व्यवहार व्यक्ति और वातावरण का प्रतिफल है। मानव व्यवहार जो है वो व्यक्ति और वातावरण का प्रतिफल है। ये कौन कहते हैं? लेविन महोदय कहते हैं। ठीक है, इस पॉइंट को एकदम ध्यान रखिएगा। तो ये तो छोटी सी बात होती है। अब जो है क्षेत्र सिद्धांत के कुछ उपनाम हैं, जैसे लक्ष्य का सिद्धांत मतलब उपनाम है, अन्य नाम है, अधिगम का तलरूप का सिद्धांत, सदिश का सिद्धांत, सही दिशा का सिद्धांत, प्राकृतिक दिशा का सिद्धांत। देखिए जिसमें दिशा आ रही है, ठीक है, लक्ष्य आ रहा है, मतलब क्षेत्र जो है एक विशेष क्षेत्र की ओर पहुंचाना, इसमें यही बात है। तो लक्ष्य है, दिशा है, सही दिशा का सिद्धांत, प्राकृतिक दिशा का सिद्धांत, सदिश का सिद्धांत, ये आपके क्षेत्र सिद्धांत के उपनाम है। समूह गतिशीलता का सिद्धांत, गत्यात्मक विकास का सिद्धांत, व्यवहार गति का सिद्धांत। ठीक है, और देखिए गतिशीलता की बात आ रही है तो ये कहाँ है? ये सब क्षेत्र में है। ठीक है, तो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। जैसे मैंने आपको बताया था, ये लाइन लिखी हुई है कि मानव व्यवहार जो है, बिहेवियर जो है वो क्या है, व्यक्ति और वातावरण का क्या है, प्रतिफल है। वातावरण क्या है आपका, ई, और व्यक्ति क्या है, पी। ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। ये होता है बी बराबर एफ ब्रैकेट में ई इंटू पी, ये फार्मूला बन जाता है। बी मतलब देखिए मानव व्यवहार, व्यक्ति मतलब क्या होता है, पर्सन, ई मतलब इन्वायरमेंट यानी वातावरण, और एफ मतलब क्या होता है, फील्ड। तो ये एग्जाम में पूछ सकता है कि फार्मूला किसने दिया था, तो कुर्ट लेविन महोदय ने दिया था। अब बात करेंगे सबसे दमदार जो है आपका सिद्धांत है मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत। ये हमारे सिगमंड महोदय हैं, सिगमंड फ्रायड महोदय। ये आपके कहाँ के निवासी थे? ये ऑस्ट्रिया के निवासी थे। इन्होंने मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत दिया और उसमें पांच अवस्थाएं बताई। ठीक है, और भी कुछ पॉइंट्स हैं उनको देख लेते हैं। जैसे लिखा है नार्सिज्म, स्वमोह या स्वप्रेम। शैशवावस्था में बच्चे का स्वयं से प्रेम देखने की प्रवृत्ति मिलती है, यानी स्वयं को प्रेम करने की प्रवृत्ति नार्सिज्म की प्रवृत्ति होती है। ये किशोरावस्था में ज़्यादा दिखाई देती है, मतलब खुद को अच्छा दिखाने के लिए सजना संवरना, जो लड़कियाँ होती हैं मेकअप करती हैं, सब कुछ करती हैं, ठीक है, भौवें सेट कराती हैं। जो बालक होते हैं यानी किशोर होते हैं वो अपने बाल सेट कराते हैं, दाढ़ी सेट कराते हैं, ठीक है, जेल वेल लगा के घूमते हैं। तो स्वयं को प्रेम करने की प्रवृत्ति नार्सिज्म की प्रवृत्ति कहलाती है। लिबिडो की अवधारणा क्या होती है? काम शक्ति। काम शक्ति के माध्यम से यानी सेक्स के माध्यम से आनंद प्राप्त करना लिबिडो की अवधारणा कहलाती है। देखिए, फ्रायड ने अपने सिद्धांत में पांच विकासात्मक अवस्थाएं बताई थीं। पहली अवस्था बताई मुखावस्था यानी ओरल स्टेज, जो कि जन्म से डेढ़ वर्ष की बताई। गुदावस्था एनल स्टेज यानी डेढ़ से तीन वर्ष की बताई। लिंग प्रधान अवस्था यानी फैलिक स्टेज तीन से छः वर्ष की बताई। अव्यक्तावस्था लेटेंसी स्टेज यानी छः से बारह वर्ष की बताया। जननेंद्रिय अवस्था जेनिटल स्टेज यानी बारह वर्ष से अधिक की अवस्था बताई। तो ये पांच अवस्थाएं बताई थी किसने? फ्रायड महोदय ने। फ्रायड देखिए, फ्रायड ने अपने सिद्धांत में पांच विकासात्मक अवस्थाएं तो बताई हैं, लेकिन इनके सिद्धांत की आलोचना किस वजह से होती है? वो होती है सेक्सुअलिटी। इन्होंने अपने जो सिद्धांत है इसमें कामुकता के बारे में बात की है, जो कि विकास में महत्व तो रखता है लेकिन पूर्णतया नहीं रखता, इसी वजह से इनके सिद्धांत की आलोचना भी होती है। तो ये पांच जो अवस्थाएं हैं, मुखावस्था, गुदावस्था, लिंग प्रधान अवस्था, अव्यक्तावस्था, जननेंद्रिय अवस्था, ये आपको रट लेनी है, ठीक है, याद रखिएगा एकदम। आइए अब जो है इनको डिटेल से जान लेते हैं जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। लिखा है मुखावस्था यानी ओरल स्टेज, ये कितने से कितने वर्ष की होती है? जन्म से डेढ़ वर्ष की होती है। मुखावस्था यानी फ्रायड महोदय कहते हैं कि जो कामुकता होती है वो मुख में वास करती है, यानी मुख में जो है कामुकता मुखावस्था में ओरल स्टेज में पाई जाती है। डेढ़ से जन्म से डेढ़ वर्ष की होती है। इसमें जो बच्चा होता है वो आनंद की प्राप्ति किसी चीज़ यानी खिलौने को चूस करके, काट करके, चबाने आदि से प्राप्त करता है। आप देख सकते हैं कि छोटा सा बच्चा है, अगर आप उसे जो डेढ़ वर्ष तक का है उसे कोई भी चीज़ दे देंगे तो अपने मुंह में रख लेता है, तो मुखावस्था उसी चीज़ को दर्शाती है। गुदावस्था बात करें तो ये डेढ़ से तीन वर्ष की अवस्था बताई। ये कहते हैं जो कामुकता का क्षेत्र होता है वो गुदा होता है, एनल होता है, और जो बच्चा होता है इसमें मलमूत्र त्यागने और रोकने में आनंद प्राप्त करता है। तो ये क्या कहता है? ये गुदावस्था कहती है। गुदावस्था डेढ़ से तीन वर्ष की अवस्था मानी जाती है। तीसरी अवस्था आ जाती है लिंग प्रधान अवस्था, फैलिक स्टेज। देखिए, कामुकता का क्षेत्र जननांग हो जाता है, जननांग को छू करके आनंद प्राप्त करता है इस अवस्था में बच्चा। समान लिंग के प्रति घृणा होती है, मतलब लड़की लड़की यानी लड़का जो होता है वो लड़के से घृणा करता है और समान लिंग के प्रति घृणा होती है, ठीक है। इसमें किसमें फैलिक स्टेज नहीं होती है। फैलिक स्टेज जो है ये तीन से छः वर्ष की अवस्था होती है। इसमें जो बच्चा होता है ना वो सेम लिंग के प्रति घृणा दर्शाता है। जो बॉय होगा वो बॉय के प्रति जो है अच्छा व्यवहार नहीं करेगा, जो गर्ल होगी गर्ल के प्रति अच्छा व्यवहार नहीं करेगी। हम लोग जब छोटे-छोटे होते हैं ना पाँच से छः वर्ष के, तो ऐसा ही होता है। फिर लिखा है इस अवस्था में दो ग्रंथियां पाई जाती हैं। ये शैशवावस्था मान सकते हैं हम इसे, शैशवावस्था। जन्म से छः वर्ष या पाँच वर्ष की अवस्था को हम लोग शैशवावस्था कहते हैं। तो दो ग्रंथियां पाई जाती हैं, ऑडिपस ग्रंथि और इलेक्ट्रा ग्रंथि। ये दोनों ग्रंथियां शैशवावस्था में पाई जाती हैं। देखिए ऑडिपस ग्रंथि की बात करें तो ऑडिपस ग्रंथि किसमें पाई जाती है? ऑडिपस ग्रंथि लड़कों में पाई जाती है, ठीक है। और ऑडिपस ग्रंथि की वजह से जो लड़का होता है वो अपनी माँ से प्रेम करता है, शैशवावस्था की बात है। और इलेक्ट्रा ग्रंथि लगे 440 वोल्ट करंट लड़की, ठीक है, इस तरीके से याद रख सकते हैं। तो इलेक्ट्रा ग्रंथि लड़कियों में पाई जाती है और इसकी वजह से लड़की अपने पिता से प्रेम करती है शैशवावस्था में। ऐसा देखा गया है कि जो बच्चा होता है तीन से छः वर्ष का, मान लीजिए कोई लड़की है, तो वो अपने पिता से काफ़ी ज़्यादा जो प्रेम करती है, उन्हीं से ज़्यादा बातें करती है। उनके लिए प्रेम जो है वो सब पिता ही होता है, ठीक है। और इसका उल्टा लड़के के साथ होता है। अब बात कर लें अव्यक्तावस्था यानी लेटेंसी स्टेज के बारे में, ठीक है। ये आपकी छः से बारह वर्ष की अवस्था मानी जाती है और लिखा है लिबिडो की संतुष्टि का केंद्र अदृश्य हो जाता है छः से बारह वर्ष की, यानी सेक्सुअलिटी जो है इसमें कम हो जाती है। मतलब इसमें जो बच्चा होता है वो ये सोचता है कि अगर हम कोई गलत काम करेंगे सेक्सुअलिटी से संबंधित तो जो है क्या होगा, हमें जो है हमारे समाज में हमारे घर में लोगों को अच्छा नहीं लगेगा। इसी वजह से लिबिडो की संतुष्टि का केंद्र जो है इसमें असंतुष्ट हो जाता है, ठीक है। बालक सामाजिक कार्यों की ओर केंद्रित होने लगता है अव्यक्ता अवस्था में। बच्चे अपने हम उम्र यानी सेम सेक्स यानी समलिंगीय जो है गुट बनाने लगते हैं, लड़के लड़कों के साथ और लड़कियां लड़कियों के साथ जो है ग्रुप बना करके संतुष्टि प्राप्त करते हैं। किसमें? अव्यक्ता अवस्था में। लास्ट है हमारा जननेंद्रिय अवस्था, जेनिटल स्टेज। विषमलिंगी प्रेम, ये बारह वर्ष से अधिक की अवस्था यानी कह सकते हैं किशोरावस्था से इसको जोड़ा जा सकता है, ठीक है। और इससे ऊपर वाली जो अवस्था थी हमारी उसको जो है लेटेंसी स्टेज को जो है छः से बारह वर्ष यानी बाल्यावस्था से जोड़ सकते हैं।
देखिए तो जननेंद्रिय अवस्था जो बारह वर्ष से अधिक की अवस्था होती है, इसमें विषमलिंगी प्रेम जो है जागृत होने लगता है। काम प्रवृत्ति का प्रयोग संतानों की उत्पत्ति के लिए किया जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा कि बारह वर्ष से अधिक के जो किशोर होते हैं वो प्रेम प्रसंग में फंसते हैं और उसके बाद जो उनकी कुटाई भी होती है। तो जननेंद्रिय अवस्था जो है ये विषमलिंगी प्रेम के प्रति दर्शाती है प्रभाव को, और काम प्रवृत्ति का प्रयोग संतानों की उत्पत्ति होती है। अगला है क्रिटिसिज्म। मैंने आपको बताया था जो फ्रायड महोदय है ना, ये सेक्सुअलिटी को ही महत्व देते हैं, जिसकी वजह से इनकी क्या होती है, आलोचना होती है। एक बात सामने आती है, इन्होंने कभी बच्चों पर प्रयोग नहीं किया, लेकिन विकास की थ्योरी दे डाली, इसी वजह से इनकी आलोचना होती है। व्यक्तित्व के विकास के लिए हर चीज़ में सेक्सुअलिटी को जो है एकदम घुसेड़ दिया है, इसकी वजह से इनकी आलोचना होती है। भाई व्यक्तित्व के विकास के लिए बहुत सारी चीज़ें आवश्यक होती हैं, ठीक है, परिवार भी है, समाज भी है, ठीक है, लेकिन ये हर चीज़ में सेक्सुअलिटी को इंटर करा देते हैं, इसी वजह से इनके संविधान की आलोचना होती है। फिर लिखा है व्यक्तित्व विकास सामाजिक अनुभव तथा दुर्घटनाएँ महत्व रखती हैं। देखिए मैंने कहा ना आपसे, हर जगह सेक्सुअलिटी को महत्व दिया है। व्यक्तित्व विकास के लिए सामाजिक अनुभव दुर्घटनाएँ महत्व दे रखती हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं करते हैं, जिसकी वजह से इनका जो है क्या होता है, जो है आलोचना होती है। ये कहते हैं शुरू के पाँच वर्षों में पर्सनालिटी का विकास होता है, उसके बाद नहीं, इसी वजह से इनकी आलोचना होती है। तो हमारे तीन सिद्धांत आशा करता हूँ आपको एकदम समझ में आ गए होंगे। एक था हमारा एसआर थ्योरी, दूसरा था फील्ड थ्योरी और तीसरा था आपका मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत। ठीक है, तो देखते हैं आप लोगों ने इन तीन सिद्धांतों में कितना सीखा, ठीक है, और कितने अंक लाएंगे। इस वीडियो में आपके लिए मैंने दस MCQs रखे हैं, पिछले वीडियो में पंद्रह थे। ठीक है, तो देखते हैं आप लोग कितने सही कर पाते हैं भाई। पहला प्रश्न है, मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक महोदय कहाँ के निवासी थे? जापान, रसिया, अमेरिका या इटली के? तो मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक महोदय अमेरिका के निवासी थे। ऑडिपस ग्रंथि किसमें पाई जाती है? गर्ल, बॉय दोनों में या इनमें से किसी में नहीं? तो ऑडिपस ग्रंथि मैंने आपको बताया था बॉयज़ में पाई जाती है। क्यों पाई जाती है? बॉयज़ में शैशवावस्था में पाई जाती है, जिसकी वजह से लड़का जो होता है अपनी माता से प्रेम करता है। अगला है अव्यक्तावस्था का समय क्या होता है? तीन से छः वर्ष, छः से बारह वर्ष, जन्म से डेढ़ वर्ष या बारह वर्ष से अधिक की अवस्था। अव्यक्तावस्था यानी लेटेंसी स्टेज जो है ये कितने वर्ष की अवस्था होती है? ये होती है छः से बारह वर्ष की अवस्था।
अगला, विषमलिंगी प्रेम की भावना पाई जाती है मुखावस्था, गुदावस्था, जननेंद्रिय अवस्था या लिंगावस्था में। बताएं आप लोग। विषमलिंगी प्रेम की अवस्था जो है ये जननेंद्रिय अवस्था में पाई जाती है। किसमें? जननेंद्रिय अवस्था में पाई जाती है। लिंगावस्था में जो क्या होता है, ऑडिपस और इलेक्ट्रा ग्रंथि पाई जाती है। मुखावस्था में जो बच्चा होता है वो मुख में चीज़ों को रख करके आनंद प्राप्त करता है। गुदावस्था में एनल स्टेज जो होती है इसमें बच्चा मलमूत्र को त्याग करके, रोक करके जो है आनंद प्राप्त करता है। अगला आपका प्रश्न है, एसआर थ्योरी निम्न में से किसने दिया? स्किनर, पावलोव, कोहलर या थॉर्नडाइक ने? एसआर थ्योरी निम्न में से किसने दिया हुआ है? थॉर्नडाइक महोदय ने दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, क्षेत्र सिद्धांत निम्न में से किसकी देन है? स्किनर, पावलोव, कुर्ट लेविन या रॉस? क्षेत्र सिद्धांत निम्न में से किसकी देन है? आइए हमारे क्षेत्र में आपको कूट लेंगे, कुर्ट लेविन। क्षेत्र सिद्धांत का अन्य नाम नहीं है। देखिए बताएं, क्षेत्र सिद्धांत का निम्न में से अन्य नाम नहीं है। सही दिशा का सिद्धांत, अनुभवजन्य अधिगम सिद्धांत, गत्यात्मक विकास का सिद्धांत, तलरूप का सिद्धांत। तो क्षेत्र सिद्धांत जो है ये अनुभव जन्य अधिगम सिद्धांत नहीं है, क्योंकि अनुभव जन्य अधिगम सिद्धांत कार्ल रोजर्स ने दिया था। किसने दिया था? कार्ल रोजर्स ने दिया था। बाकी सही दिशा का गत्यात्मक गति आ रही है। तलरूप सिद्धांत जो है तल से यानी क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, इसी वजह से आपका बी ऑप्शन जो है ये क्षेत्र सिद्धांत का नाम नहीं है। अगला प्रश्न है, बी बराबर एफ गुणे पी, ये किसने दिया था? बी बराबर बिहेवियर यानी व्यवहार, एफ मतलब फील्ड, ई मतलब इन्वायरमेंट और पी मतलब पर्सन। तो स्किनर, रॉस, लेविन या कोहलर ने ये दिया था। किसने? लेविन महोदय ने, मैंने आपको बताया था। अगला प्रश्न है, यथार्थ अधिगम सिद्धांत निम्न में से किसने दिया हुआ है? हल, स्किनर, थॉर्नडाइक या पावलोव? बताएं आप लोग, यथार्थ अधिगम सिद्धांत निम्न में से किसने दिया हुआ है? हल महोदय ने दिया हुआ है। पुनर्बलन के सिद्धांत को यथार्थ अधिगम का सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, पिछले वीडियो को देखा होगा तो आपको पता होगा। यशो आर थ्योरी किसकी देन है? स्किनर, रूसो, वुडवर्थ या थॉर्नडाइक की? यशो आर थ्योरी अभी मैंने आपको बताया था वुडवर्थ महोदय की। ऑप्शन आपका सी सही होगा। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दस में से जितने भी प्रश्न आप सही करें कमेंट करके जरूर बताएगा। ठीक है, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।